चोटल न्यूस पर देखें महिला जूनियर कोच की ओर से खेल मंतरी संदीप सिंग पर लगाए छेड़ छाड के आरोग का माबला तूर पकरदा जा रहा है और हर्याना प्रदेश महिला कॉंग्रेस अध्यक्षर सुधा भार द्वाज ने खेल मंतरी को तुरंत पद मुक्त कर इस मामले की हाई कोट के सिटिंग जच से जाच करवाने की मांग की है और वही पर उन्होंने स्पष्ट भी कर दिया है कि अगर इस मामले पर कारवाई नहीं की गई तो कॉंग्रेस जिलास तर पर धरना प्रदर्शन शुरू कर देगी और मामले में हर्याना प्रदेश महिला कॉंग्रेस अध्यक्ष सुधाबार द्वास से खास बातचित की है हमारे ब्यूरो चीफ अनिल कुमार ने देखिए वो क्या कह रही है एक महिला जूनियर कोई द्वारा मंत्री पर लगाएगे और ओको का मामला तूल पकड़ता जा रहा है इस में मेरे साथ हैं हर्याना प्रदेश महिला कांग्रेस की अध्यक्ष सुधाबार द्वार इन से जानते हैं कि वो इस मामले की जाच क्यों करवाना चाते हैं देखी यह बहुत ही हर्याना के लिए दुर्भाक्यपूर्ण स्थिती है कि हर्याना में जहां पर कि हमारे मामनिये परधान मंत्री जी ने यह नारा बेटी पचाओ बेटी पढ़ाओ का दिया था और आज हर्याना की ये स्थिती हो रही है कि यहां पर बेटिये जो बीजेपी के नेता हैं उनसे ही बचाने की ज़रूरत पड़ रही है तो जो हमारे खेल मंतरी संदीप सींग जी ने इसके उपर आरोप लगाया है एक जूनियर मनिला कोच ने तो यह बहुत ही दुर्भाट्य पूरू स्थिती है तो महिला कॉंग्रेस जो है इसके लिए मांग करती है कि सिटिंग जज सिटिंग जज हाई कोट के सिटिंग जज से उसकी जांच हो और जो संदीप सींग जी है उनको पदमुक्त किया जाए ताकि यह जांच जो है निश्पक्ष हो सके किसी दबाओं में या उनके ओदे के दबाओं में ना हो सके और जो महिला आयोग चोटी चोटी बातों पर सू मोटर का संज्यान लेती है तो आप वो चुप क्यूं है हम महिला आयोग के अध्यक्षाजी से भी मिलेंगे और अगर कोई भी कारवाई नहीं हुई सरकार में कोई कारवाई नहीं की तो महिला पांग्रस की अजैस्ट सुदावार्दवाज इन्हों ने बताया कि एक महिला जूनियर कोज ने मंत्री पर छेट चार के अरोप लगाए हैं और इस मामले की जाच हाई कोड के सिटी जंग से कुरवाई जाए इसके साथ साथ इन्हों ने सुपष्ट कर दिया कि अगर उनकी ब प्रदर्शन देवी अनिल कुमार टोटल नियूद चन्डिगार